Hello and welcome back to my channel Anurag law classes. तो हम crpc पढ़ रहे थे और हम crpc में आज शुरू करेंगे chapter number 34 disposal of property. तो अभी तक अगर अपना अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए पढ़ते हैं सेक्शन नंबर 451। 451 सेक्शन में हमें बता रखा है कि custody and disposal of property pending trial in certain cases. तो इसमें हमें बता रखा है कि जो प्रॉपर्टी प्रोड्यूस करी जाएगी कोर्ट में किसी भी इंक्वायरी या ट्रायल के अंदर, तो कोर्ट ऑर्डर दे सकती है उसकी प्रॉपर कस्टडी के लिए। और अगर जहाँ पे प्रॉपर्टी कोर्ट को लगता है कि प्रॉपर्टी जो है वो स्पीडी या नेचुरल डिके की है, जैसे मान लीजिए फल फ्रूट है, ये जल्दी ख़राब हो जाते हैं, तो वो अपने एविडेंस रिकॉर्ड करेगी और उसे सोल्ड कर देगी या डिस्पोज ऑफ कर देगी उस प्रॉपर्टी को। अब इसमें हमें एक्सप्लेनेशन में हमें प्रॉपर्टी के बारे में बता रखा है प्रॉपर्टी क्या होती है। इसमें हमें ए में बता रखा है कि प्रॉपर्टी किसी भी प्रकार की प्रॉपर्टी हो सकती है, एनी काइंड इसमें बता रखा है, वो डॉक्यूमेंट भी हो सकती है या मूवेबल इमूवेबल कैसी भी हो सकती है। और बी में हमें बता रखा है कि उसे भी प्रॉपर्टी माना गया है जिस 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 चीज़ से, जिस जिस चीज़ से ऑफेंस हुआ है, कमीशन हुआ है ऑफेंस का, उसे भी प्रॉपर्टी माना गया है। अब आ जाते हैं सेक्शन 452 में। सेक्शन 452 में बस हमें ये बता रखा है कि प्रॉपर्टी का डिस्पोजल कर देंगे ट्रायल के कंक्लूजन कंक्लूजन पे। तो इसमें हमें बता रखा है कि इंक्वायरी और ट्रायल के दौरान क्रिमिनल कोर्ट अगर ऑर्डर करती है, क्या कहते हैं, डिस्पोजल का, डिस्ट्रक्शन का या कन्फिस्केशन या डिलीवरी का किसी प्रॉपर्टी का जो पर्सन क्लेम कर रहा है या फिर जो एंटाइटल है पोजेशन का। ठीक है, इसमें एक और बात बता रखी है हमें कि जहाँ पे लाइव स्टॉक की बात है वो स्पीडी और नेचुरल डिके की है, तो उसे कोर्ट क्या कहते हैं डिस्पोज ऑफ या सोल्ड कर सकती है। ठीक है, अब आ जाते हैं 453 में। 453 में हमें बता रखा है पेमेंट टू इनोसेंट परचेजर। तो इनोसेंट परचेजर को पेमेंट मिलेगी जब उससे जो मनी जो उससे मनी मिली है वो एक्यूज्ड एक्यूज से मिली है। तो इसमें हमें बता रखा है 453 में कि जो पर्सन है वो कन्विक्टेड है किसी ऑफेंस का और जो ऑफेंस है वो थेफ्ट है या फिर रिसीविंग स्टोलन प्रॉपर्टी है। और उस पर्सन ने जो उस जिसने चोरी करी थी या फिर जिसने प्रॉपर्टी रिसीव करी थी, उसने वो प्रॉपर्टी किसी और पर्सन को बेच दी। अब जिस पर्सन ने बेची वो तो इनोसेंट था, उसे तो कुछ पता नहीं था उस प्रॉपर्टी के बारे में कि ये प्रॉपर्टी चोरी की है या कैसी है। तो बाद में जब कोर्ट जब बाद में कोर्ट क्या कहते हैं, उस प्रॉपर्टी को कन्फिस्केट कर लेगी या या फिर कुर्क करवा देगी उस प्रॉपर्टी को तो उस परचेज़र की तो प्रॉपर्टी भी गई और उसने जो पैसे दिए थे वो भी गए उसके। तो कोर्ट उसे फिर पेमेंट पेमेंट दिलवा देगी परचेज़र को। और जो पेमेंट होगी वो उस प्रॉपर्टी से, उस प्रॉपर्टी की जो वैल्यू थी उससे ज़्यादा नहीं होगी। 454 में हमें बता रखा है कि 452 और 453 की अपील हो सकती है। 453 में हमें बता रखा है डिस्ट्रक्शन ऑफ 455 में हमें बता रखा है destruction of libellous and other matter. तो जो भी इसमें आईपीसी में ऑब्सीन मैटर या कोई डिफेमेशन वाले मैटर बता रखे हैं 292, 293, 501, 502 और 273 जो एडल्ट्रेशन से रिलेटेड हैं, फूड ड्रिंक के ड्रग से रिलेटेड जो भी हैं, उन उन प्रॉपर्टी की जितनी भी कॉपी होंगी वो सब डिस्ट्रॉय कर दी जाएंगी। 456 में आ जाते हैं, इसमें हमें बता रखा है पावर टू रिस्टोर पोजेशन। तो इसमें पोजेशन रिस्टोर करवा दिया जाता है। इसमें हमें बता रखा है 456 में कि अगर कोई पर्सन कन्विक्टेड है किसी ऑफेंस का और उस पर्सन ने क्रिमिनल फोर्स की, क्रिमिनल फोर्स के साथ या अपनी फोर्स के साथ किसी दूसरे पर्सन को उसकी प्रॉपर्टी से हटा दिया था, तो कोर्ट उसे, तो जिस पर्सन को हटाया गया था तो कोर्ट उस पर्सन को प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी को रिस्टोर करवाएगी और उस, उस पर्सन से जिस पर्सन ने उसे फोर्स, क्रिमिनल फोर्स यूज़ करके प्रॉपर्टी से निकाल लिया था। 457 में आ गए हैं हम। 457 सेक्शन हमें बताता है कि अगर कोई पुलिस ऑफिसर मजिस्ट्रेट को रिपोर्ट करता है किसी प्रॉपर्टी के बारे में, है ना, इसमें प्रोसीजर बता रखा है कि पुलिस और पुलिस के ऊपर कि वो जब प्रॉपर्टी सीज करेगी तो वो क्या करेगी। तो जब कोई पुलिस ऑफिसर प्रॉपर्टी सीज करता है तो उसे मजिस्ट्रेट को रिपोर्ट करना पड़ेगा और अगर वो क्रिमिनल कोर्ट के सामने प्रॉपर्टी को नहीं प्रोड्यूस कर पाता है तो इंक्वायरी ट्रायल के दौरान तो मजिस्ट्रेट को लगता है कि उस प्रॉपर्टी का डिस्पोजल ज़रूरी है, उस प्रॉपर्टी की डिलीवरी ज़रूरी है, तो जो पर्सन उसके पोजेशन में है उस पर्सन से कहेगी कि आप इस प्रॉपर्टी का डिलीवरी दें। सेकंड में इसमें बता रखा है कि अगर जो पर्सन है वो अननोन है तो मजिस्ट्रेट क्या कहते हैं, उस प्रॉपर्टी को डिटेन कर देगा और प्रोक्लेमेशन इशू करेगा। और उस प्रोक्लेमेशन में स्पेसिफाई करेगा मजिस्ट्रेट कि जिस पर्सन की ये प्रॉपर्टी है वो अपीयर हों और अपना क्लेम एस्टेब्लिश करें छः महीने के अंदर अंदर। अब नेक्स्ट में हमें बता रखा है कि अगर जो इसमें बताया कि छः महीने के अंदर अंदर अपनी प्रॉपर्टी क्लेम करें और अगर वो पर्सन अपीयर नहीं होता है छः महीने के अंदर, तो 458 में हमें प्रोसीजर बता रखा है कि जब कोई क्लेमेंट नहीं आता है छः महीने के अंदर तो उस प्रॉपर्टी का क्या किया जाएगा। तो इसमें हमें बता रखा है कि कोई पर्सन अपना अपना राइट एस्टेब्लिश करने के लिए अपना क्लेम अपना क्लेम प्रॉपर्टी में लेने नहीं आया है तो मजिस्ट्रेट उस प्रॉपर्टी को डायरेक्ट करेगा डिस्पोजल के लिए स्टेट गवर्नमेंट द्वारा, और स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो उस प्रॉपर्टी को बेच सकती है और इसमें इसकी अपील करी जा सकती है इस ऑर्डर की। 459 में हमें बता रखा है power to sell perishable property. तो इसमें 459 में हमें बता रखा है कि जो भी पर्सन एंटाइटल है पोजेशन का, प्रॉपर्टी का, और वो एबसेंट है या अननोन है, और जो प्रॉपर्टी है वो स्पीडी और नेचुरल डिके की है, ठीक है, और कि वो जल्दी ख़राब हो जाती है प्रॉपर्टी, जैसे फल फ्रूट मान लीजिए, और मजिस्ट्रेट को जो रिपोर्ट करी गई है वो प्रॉपर्टी, तो magistrate benefit of the owner के लिए उस प्रॉपर्टी को बेच सकता है। ठीक है, अब आ जाते हैं irregular proceeding chapter number thirty five में। तो इसमें हमें बता रखा है कि जहाँ पे कोई मजिस्ट्रेट एम्पावर है लॉ द्वारा और उसने सर्च वारंट इशू कर दिया है, इन्वेस्टिगेशन, पुलिस इन्वेस्टिगेशन करवा दी गई है, इंक्वेस्ट इशू प्रोसेस, कॉग्निजेंस ले लिया गया है किसी ऑफेंस का जो सेक्शन 190 में है, और मेक ओवर करा है उनने किसी केस को, टेंडर ऑफ पार्डन दी है या रिकॉल करा है किसी केस का, या प्रॉपर्टी सेल करी है, तो और अगर उस मजिस्ट्रेट ने वो काम गुड फेथ में करा है, ठीक है, तो उस प्रोसीडिंग को सेट असाइड नहीं किया जाएगा इस ग्राउंड पे कि वो कि वो इस इसके इस प्रोसीडिंग के लिए लाइबल नहीं था, एम्पावर्ड नहीं था। अब हम आ जाते हैं कि ऐसी प्रोसीडिंग, इसमें 460 में तो हमें बता रखा है कि ऐसी प्रोसीडिंग जो जो प्रोसीडिंग को वाइटेट नहीं करती हैं। अब 461 में हमें ऐसी बता रखी हैं इरेगुलरिटीज़ के जो प्रोसीडिंग को वाइटेट कर देती हैं। तो इसमें बता रखा है कि अगर कोई मजिस्ट्रेट एम्पावर्ड नहीं है लॉ द्वारा और वो अटैच करता है, सेल करता है प्रॉपर्टी सेक्शन 83 में, कोई वारंट इशू करता है टेलीग्राफ या पोस्टल अथॉरिटी से रिलेटेड, पीस कीपिंग पीस की सिक्योरिटी, गुड बिहेवियर की सिक्योरिटी माँगता है किसी पर्सन को, डिस्चार्ज करता है गुड बिहेवियर पे या बॉन्ड कैंसिल कर देता है कीपिंग पीस का, मेंटेनेंस का ऑर्डर देता है, मेंटेनेंस का ऑर्डर देता है या फिर कुछ लोकल न्यूसेंस का कोई ऑर्डर देता है या प्रोहिबिट करता है पब्लिक न्यूसेंस करने से। और इसमें के में हमें बता रखा है कि कोई कॉग्निजेंस लेता है सब क्लॉज सी सेक्शन वन में, और कोई ऑफेंडर को ट्राई करता है या फिर किसी ऑफेंडर का ट्राई करता है समरीली या सेंटेंस पास करता है 325 में, अपील डिसाइड करता है और 397 की प्रोसीडिंग बुलाता है या फिर 446 में ऑर्डर रिवाइज करता है। तो ये सब प्रोसीडिंग वॉइड मानी जाएँगी अगर मजिस्ट्रेट एम्पावर्ड बाय लॉ नहीं था और उसने ये सब प्रोसीडिंग करी है तो। 462 में बता रखा है कि प्रोसीडिंग रॉन्ग प्लेस में, तो अगर प्रोसीडिंग रॉन्ग तो कोई फाइंडिंग या फिर ऑर्डर दिया गया है कोर्ट द्वारा तो वो इस ग्राउंड पे सेट असाइड नहीं हो सकता कि जो ट्रायल और इंक्वायरी हुई है वो कोर्ट की ये कि वो रॉन्ग सेशन डिवीज़न या रॉन्ग डिस्ट्रिक्ट या रॉन्ग सब डिवीज़न या किसी गलत एरिया में हुई है, जब तक कि फेलियर ऑफ जस्टिस नहीं होता है। अगर फेलियर ऑफ जस्टिस हो रहा है तो वो प्रोसीडिंग वॉइड मानी जाएँगी, ठीक है। और इससे कुछ मैटर नहीं करता है कि कोर्ट ने अपना डिसीजन कौन से डिवीज़न में दिया है, कौन सी सेशन डिवीज़न में दिया है, जब तक वो फेलियर ऑफ जस्टिस नहीं होता है तब तक कोई बात नहीं। अब हम आ जाते हैं आगे। आगे हम पढ़ रहे हैं 464। 464 में हमें बता रखा है कि ओमिशन हो गया है या एरर हो गया है चार्ज में, चार्ज को फ्रेम करते हुए कोई ओमिशन या एरर हुआ है। तो इसमें हमें बता रखा है कि कोई भी सेंटेंस या कोर्ट कॉम्पिटेंट ज्यूरिसडिक्शन है उस पर वो इनवैलिड नहीं मानी जाएगी जब तक कि उस ग्राउंड पे कि कोई आ, ओ, कोई चार्ज बनाते वक्त उसमें इरेगुलरिटी आ गई है या ओमिशन आ गई है, ठीक है। और ओमिशन मतलब कि मान लीजिए कि उसने चोरी करी और चोरी करने के बाद कोई पर्सन भाग रहा था और उसने किसी पुलिस वाले को भी उसमें बीच में मारा और फिर भाग गया, तो उसने क्या कहते हैं पुलिस वाले ने उसकी चोरी की तो लिख दी, चोरी का तो चार्ज लगा दिया, मगर उस पर पुलिस उसका, पुलिस वाले को मारने का चार्ज वो लगाना भूल गया, तो ये ओमिशन माना जाएगा। और एरर माना जाएगा कि जैसे मान लीजिए आपने चोरी करी तो थेफ्ट की स्पेलिंग अगर उसने गलत लिख दी तो ऐसा कोई एरर क्या कहते हैं इसमें, इस सेक्शन में हमें 464 में बता रखा है कि कोई ऐसा एरर या कोई ऐसा ओमिशन अगर फेलियर ऑफ जस्टिस कर रहा है तो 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 वो चार्ज क्या कहते हैं उसको गलत माना जाएगा। और अगर ऐसा कोई अगर ऐसा कोई ओमिशन या एरर चार्ज में कोई कुछ आ, मतलब फेलियर ऑफ जस्टिस नहीं कर रहा है तो वो चार्ज रेलिवेंट माना जाएगा। अब इसमें क्लॉज टू पढ़ते हैं कि अगर कोर्ट का ओपिनियन है कि फेलियर ऑफ जस्टिस हो रहा है और फेलियर ऑफ जस्टिस ओमिशन के द्वारा हुआ है है ना, ओमिशन कर रहे थे किसी को चार्ज फ्रेम करने का, और जो ऑर्डर है चार्ज फ्रेम करने का वो आ, क्या कहते हैं रिकमेंडेड तरीके से नहीं हुआ है। और इसमें हमें बी में बता रखा है कि कोई ऐसा एरर या ऐसा ओमिशन है या ऐसा इरेगुलरिटी है जो कि जो कि ट्रायल को डायरेक्टली मतलब जो कि ट्रायल को डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से क्या कहते हैं ट्रायल को डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से कुछ पहुंचा रहा है मतलब तो इसमें क्या कहते हैं वो तो अगर फैक्ट से लगता है कि कोई वैलिड चार्ज नहीं बनना चाहिए था तो एक्यूज्ड को तो एक्यूज्ड को क्या कहते हैं उसके खिलाफ जो फैक्ट प्रूव करे गए हैं तो कन्विक्शन को और क्या कहते हैं वो कोर्ट कोर्ट जो है कन्विक्शन क्वैश कर देगी उस पर्सन का। अब आ जाते हैं 465 में, इसमें हमें बता रखा है फाइंडिंग और sentence when reversible by reason of error omission और इरेगुलरिटी। तो इसमें ऊपर तो हमें बताया था कि अगर कोई ओमिशन एरर हो जाता है तो तो कोई बात नहीं, जब तक फेलियर ऑफ जस्टिस नहीं हो रहा है। अब इसमें बता रखा है कि अगर फेलियर ऑफ जस्टिस हो रहा है किसी ओमिशन या एरर के एरर द्वारा, ठीक है, तो इसमें क्या कहते हैं कोई अगर कॉम्पिटेंट ज्यूरिसडिक्शन की कोर्ट ने, कोर्ट ऑफ कॉम्पिटेंट ज्यूरिसडिक्शन ने अगर कोई ऑर्डर पास करा है तो वो रिवर्स नहीं किया जाएगा कोर्ट ऑफ अपील द्वारा, अगर उसे लगता है कि चार्ज में या कंप्लेन में कोई इरेगुलरिटी है, है ना, कि ओमिशन या इरेगुलरिटी है कंप्लेन, समन, वारंट, प्रोक्लेमेशन या जजमेंट के ऑर्डर में या अदर प्रोसीडिंग में कोई ओमिशन या इरेगुलरिटी है तो उसको, उस कोर्ट का जो ऑर्डर होगा, जो कॉम्पिटेंट जुरिस्डिक्शन वाली कोर्ट है, उसका ऑर्डर रिवर्स नहीं किया जाएगा जब तक कि फेलियर ऑफ जस्टिस नहीं हो रहा है। अगर फेलियर ऑफ जस्टिस हो रहा है तो उस ऑर्डर को रिवर्स भी किया जा सकता है। अब हम आ जाते हैं आगे। आगे हमें बस लिमिटेशन, लिमिटेशन में आ गए हैं हम, चैप्टर नंबर 36। इसमें हमें डेफिनेशन बता रखी है पीरियड ऑफ लिमिटेशन की 467 में। 468 में हमें बता रखा है कि लिमिटेशन क्या होगा। तो इसमें हमें बता रखा है कि कोई भी कोर्ट कॉग्निजेंस नहीं लेगी ऑफेंस का जब पीरियड ऑफ लिमिटेशन एक्सपायर हो गया है। तो पीरियड ऑफ लिमिटेशन क्या है वो हमें सब क्लॉज 2 में बता रखा है। तो पीरियड ऑफ लिमिटेशन 6 मंथ है जब ऑफेंस है फ़ाइन ओनली का। अगर क्या कहते हैं फ़ाइन ओनली है और 6 महीने निकल गए हैं तो उसके बाद कोर्ट कॉग्निजेंस नहीं लेगी उस ऑफेंस का। इसमें हमें नेक्स्ट बी में हमें बता रखा है 1 साल अगर इम्प्रिजनमेंट 1 साल से ज़्यादा है। और इसमें नेक्स्ट हमें बता रखा है 3 इयर्स जब इम्प्रिजनमेंट एक साल, एक साल से ज़्यादा की है मगर 3 साल से कम की है और ती-, और 3 साल निकल चुके हैं तो उसके बाद कोर्ट कॉग्निजेंस नहीं लेगी ऑफेंस का। ठीक है, ये हमारा लिमिटेशन ख़त्म। अब इसमें आ जाते हैं 469 में कि पीरियड ऑफ लिमिटेशन हमारा कब शुरू होगा। तो पीरियड ऑफ लिमिटेशन हमारा तभी शुरू हो जाता है जब ऑफेंस, जब, अ, जिस दिन ऑफेंस हुआ है उसी दिन से पीरियड ऑफ लिमिटेशन शुरू हो जाता है। बी में हमें कमीशन बता रखा है कि बी में हमें बता रखा है कि जब कोई कमीशन हुआ है ऑफेंस का और जब वो जो पर्सन है एग्रीव्ड पर्सन है वो नोन नहीं है, तो जिस पहले दिन, पहले दिन ऑफेंस की सूचना उस पर्सन को मिलेगी या ऑफिस ऑफिसर को, पुलिस ऑफिसर को मिलेगी, तो तब से लिमिटेशन का पीरियड चालू हो जाएगा। सी में हमें बता रखा है कि अगर ऑफेंस जिस पर्सन ने करा वो, वो नोन नहीं है, वो जानकारी में नहीं है, तो जिस दिन ऑफेंडर की आइडेंटिटी पता चली, जिस पर्सन ने ऑफेंस करा उसकी जब जिस दिन पहली, पहले दिन आइडेंटिटी पता चलेगी एग्रीव्ड पर्सन को या फिर पुलिस ऑफिसर जो इन्वेस्टिगेशन कर रहा है उसको, तब से लिमिटेशन का पीरियड चालू हो जाएगा। अब आ जाते हैं नेक्स्ट सेक्शन में।
तो 470 पे आ गए हैं हम। 470 में हमें बता रखा है कि सर्टेन केसेस में टाइम को एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। इसमें बता रखा है कि कंप्यूटेशन होगा लिमिटेशन पीरियड का, वो तब एक्सक्लूड करा जाएगा जब जिस पर्सन के खिलाफ ड्यू डिलीजेंस में कहीं और प्रोसिक्यूशन चल रहा है तो वो एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। प्रोवाइडेड में हमें बता रखा है कि कोई ऐसा एक्सक्लूशन नहीं होगा जब प्रोसिक्यूशन रिलेट कर रहा है सेम फैक्ट और गुड फेथ में वो प्रोसिक्यूटेड किया जा रहा है कोर्ट द्वारा। सेकंड में इसमें बता रखा है कि अगर प्रोसिक्यूशन अगर प्रोसिक्यूशन हुआ है और इंजंक्शन द्वारा स्टे कर दिया गया है तो उस उस लिमिटेशन पीरियड में कंप्यूट नहीं होगा और वो एक्सक्लूड कर दिया जाएगा इंजंक्शन का पीरियड। नेक्स्ट इसमें हमें बता रखा है एक्सप्लेनेशन में, इसमें हमें बता रखा है कि अगर कोई पर्सन इंडिया से एबसेंट है तो वो एक्सक्लूड कर दिया जाएगा, और अगर जो पर्सन अरेस्ट को अवॉइड कर रहा है या फिर अपने आप को छुपा रहा है तो उस टाइम को भी एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। इसमें 471 में हमें बता रखा है कि इसमें तो सेक्शन 471 में हमें बता रखा है कि अगर लिमिटेशन पीरियड एक्सपायर हो रहा है जिस दिन कोर्ट बंद है तो कोर्ट उस दिन उसका कॉग्निजेंस लेगी जब कोर्ट रीओपन होगी। 472 में हमें कंटिन्यूइंग ऑफेंस के बारे में बता रखा है कि कंटिन्यूइंग ऑफेंस अगर चल रहा है तो लिमिटेशन पीरियड हर दूसरे, जब भी दूसरा कोई कंटिन्यूइंग ऑफेंस होगा तब वो उस पर रिफ्रेश हो जाएगा और तब उसे कंटिन्यू करेगा वो कर, तो वो लिमिटेशन पीरियड। इसमें 473 में हमें बता रखा है एक्सटेंशन बता रखा है लिमिटेशन पीरियड का। तो कोर्ट अगर सेटिस्फाई है फैक्ट से या सरकमट्रांस ऑफ केस से के प्रॉप के जो लिमिटेशन पीरियड है वो प्रॉपरली एक्सप्लेन्ड किया गया है कि उसे डिले करना ज़रूरी है और वो नेसेसरी है इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस में, तो कोर्ट उसे क्या कहते हैं लिमिटेशन पीरियड को एक्सटेंड भी कर सकती है। अब हम आ गए हैं लास्ट चैप्टर में अपने crpc के चैप्टर नंबर 37 मिसलेनियस। इसमें ट्रायल्स बिफोर हाई कोर्ट बता रखा है। तो जो भी high court high court trial चलाएगी, है ना, जो कोई भी हाई कोर्ट ट्रायल चलाएगी 407 को छोड़ के, 407 में जो ट्रायल को छोड़ के हाई कोर्ट में हाई कोर्ट जो भी ट्रायल चलाएगी तो कोर्ट ऑफ सेशन उसको ऑब्जर्व करेगी कि जैसे वो भी उस केस को ट्राई कर रही है। 475 पे आ जाते हैं अब। 475 में हमें बता रखा है कि कमांडिंग ऑफिसर की कमांडिंग ऑफिसर की रिक्वेस्ट पे प्रॉपर्टी डिलीवर करी जा सकती है।
तो इसमें बता रखा है हमें army act, navy act, air force, armed force, air force law और मिलिट्री, नेवल, जो भी लॉ है कोई भी या फिर कोई अदर लॉ है, तो ये सब उस कोर्ट कोर्ट द्वारा ट्राई करे जाएँगे जो कोर्ट मार्शल द्वारा चलते हैं। और इसमें एक बात और बता रखी है कि जब किसी पर्सन को मजिस्ट्रेट के सामने ऑफ मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया है किसी ऑफेंस के लिए जो कि कोर्ट मार्शल की लॉ द्वारा चलते थे, तो मजिस्ट्रेट जो है अपने रीज़न रिकॉर्ड करेगा और रीज़न रिकॉर्ड करने के बाद वो मजिस्ट्रेट उस पर्सन को डिलीवर कर देगा एक, और उसके साथ एक स्टेटमेंट लगा के भेजेगा और उस उस स्टेटमेंट में उस, उसका ऑफेंस लिखा होगा कि इस पर्सन ने ये ऑफेंस करा है और उस पर्सन को उसके कमांडिंग ऑफिसर जो होगा उसकी यूनिट का उसको भेज देंगे, या फिर जो नियरेस्ट मिलिट्री या नेवल या एयरफोर्स स्टेशन होगा उस पर उसे भेज देंगे और फिर वो कोर्ट मार्शल की कोर्ट द्वारा ट्राई किया जाएगा। इसमें सेकंड में हमें बता रखा है, सेकंड क्लॉज में हमें बता रखा है कि जो भी जो मजिस्ट्रेट होगा अगर उसे कमांडिंग ऑफिसर द्वारा कोई रिटन एप्लीकेशन मिल रही है तो तो मजिस्ट्रेट अपना अटमोस्ट एंडेवर या एंडेवर एंडेवर दिखा के एप्रीहेंड करेगा, उसे पकड़ेगा, अरेस्ट करवाएगा और उसे सिक्योर करेगा पर्सन को जो भी कमांडिंग ऑफिसर जिस पर्सन की डिमांड कर रहा है। थर्ड में हमें बता रखा है क्लॉज थ्री में कि अगर हाई कोर्ट को लगता है कि किसी प्रिजनर को डिटेन किया जाए जेल में और उसको जेल में डिटेन करने के बाद कोर्ट मार्शल की कोर्ट में पेश किया जाए तो हाई कोर्ट ये उसे डायरेक्ट कर सकती है। 477 में आ जाते हैं हम। 477 में हमें बता रखा है कि हाई कोर्ट के पास पावर है रूल बनाने की। तो इसमें हमें बता रखा है कि हाई कोर्ट जो है पिटीशन राइटर पे रूल बना सकता है स्टेट गवर्नमेंट की अप्रूवल लेके। तो स्टेट गवर्नमेंट के अप्रूवल लेके हाई कोर्ट इन इन चीज़ों पे रूल बना सकता है, पिटीशन राइटर को लेके रूल बना सकता है, लाइसेंस के इशू को रेगुलेट करने के लिए रूल बना सकता है और पेनल्टी को लेके भी हाई कोर्ट रूल बना सकता है। 478 में आ जाते हैं। 478 में हमें बता रखा है अगर लेजिस्लेटिव असेंबली कोई रेसोल्यूशन द्वारा स्टेट गवर्नमेंट को कहती है और स्टेट गवर्नमेंट फिर कंसल्टेशन लेगी हाई कोर्ट की, और हाई कोर्ट की कंसल्टेशन लेने के बाद उसमें जो भी क्या कहते हैं एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट द्वारा किए हुए काम थे वो judicial magistrate first first class द्वारा उसे करवाया जा सकता है।
स्टेट गवर लेजिस्लेटिव असेंबली करेगी इसे रेजोल्यूशन द्वारा, जो स्टेट गवर्नमेंट को देगी, फिर स्टेट गवर्नमेंट हाई कोर्ट की कंसल्टेशन लेगी। 479 में आ जाते हैं। 479 में हमें बता रखा है कि अगर कोई जज या मजिस्ट्रेट पर्सनली इंटरेस्टेड है किसी केस में तो वो जो जज है उसे परमिशन नहीं होगी उस उस केस को ट्राई और कमिट करने की। ठीक है, जिस केस में वो पर्सनली इंटरेस्टेड है या फिर वो पार्टी है या फिर वो तो वो जज या मजिस्ट्रेट उस अपी, अपील को हियर या कोई उसमें जजमेंट नहीं देगा। ठीक है, इसमें अब आगे आ जाते हैं हम, आगे पढ़ते हैं सेक्शन नंबर 480, 480। इसमें हमें बता रखा है कि प्रैक्टिसिंग प्लीडर जो होगा वो मजिस्ट्रेट की तरह कोर्ट में नहीं बैठेगा। 481 में हमें बता रखा है कि जो पब्लिक पब्लिक सर्वेंट है और जो पब्लिक सर्वेंट ने प्रॉपर्टी को कुर्क करवाया है तो उस प्रॉपर्टी को वो खुद ही नहीं खरीद लेगा। अगर किसी प्रॉपर्टी का सेल हो रहा है तो वो तो वो पब्लिक सर्वेंट उस प्रॉपर्टी को नहीं खरीदेगा। 482 में बता रखा है कि हाई कोर्ट के पास इनहेरेंट पावर है कि अगर उसे लग रहा है कि जस्टिस नहीं हो रहा है या फिर कोर्ट की प्रोसेस को अब्यूज़ किया जा रहा है तो वो कोई भी ऑर्डर निकाल सकती है। ठीक है, अब आ जाते हैं 483 में। 483 में हमें बता रखा है कि हाई कोर्ट के पास हाई कोर्ट के पास सुपरिटेंडेंस है सारी जुडिशियल मजिस्ट्रेट की कोर्ट में, ताकि उस ताकि क्या कहते हैं प्रॉपर डिस्पोजल हो केसेस का। 484 में हमें एक छोटी सी बात बता रखी है। 484 में बस हमें ये बता रखा है कि जो 1898 का क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है वो रिपील कर दिया गया है और हमारा ये नया कोड लागू हो गया है। तो हमने ये crpc कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको मेरा crpc की सीरीज़ पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.